नवास्कार दोस्तों दोस्तों biggest mistake in column casting जब हम लोग column की धलाई करते हैं उस समय सबसे बड़ा एक होता है वह होता आपका concrete vibrator का यूज नहीं करना हो कि आप लोगों जयातर देखा होगा सुना भी होगा कि contractor आपको बोलेगा चोटा से कोलम है बस इसमें थोड़ा सा सर्यासा ही खेच देंगे मतलब थोड़ा सा कंपेक्शन कर देंगा तो हो जाएगा लेकिन जब आइछ से गटी-गटी जैसा दिखेगा हनी-कम है यह रीजन क्या है यह सिर्फ अर। यह वैटेर्वेर्म एकर रीजन है और अगर ऐसा कॉलम पन जाता है क्या उसको तोरा के फिर शेडर step स नया बाना चाहिए या वैसा काहीं वैसा होना चाहिए रहना दे दशी चलते हैं हम इस वीडियो जरी आपको बताएंगे कि भाई biggest mistake in column casting क्या होता है और साथ ही और हनिकम आने का कारण क्या है concrete में सबसे पहले हम बात करते हैं कि हनिकम जो concrete मारता है वो है आपका पहला reason कि इसमें जो है आपका insufficient compaction of two concrete मनलगे कि concrete में proper तरीके से concrete भाइबरेटर यूज नहीं करना और उसमें जितना भी air void है वह आपका बाहर निकल जाएगा और जहां जहां जो है concrete को जाना चाहिए वहाँ पर अच्छी तरीके से बैट जाएगा जिससे क्या कि पूरा एक वो concrete दूसरा डिजन क्या है आपका improper workability in concrete जिस workability के साथ बनना चाहिए वो उस तरीके से नहीं है इसके वज़स से भी ऐसा होगा और दूसरा क्या है कि बहुत जगा यह देखा गया है कि place cover to reinforcement बार मतलब क्या हो गया कि सट्रिंग बोड और reinforcement बार के बीच में कवर जो गयप होना चाहिए अगर कोलम की बात करें होना चाहिए वह आपका उतना नहीं है उसके वज़स से भी जो है आपका हनीकम आएगा जिससे कि जब रिस्ट्रिंग करेंगे तो आपका कोलम का सरिया दिखेगा अब बात करते हैं कि कभी कभी क्या होता कि concrete जिस समय हम लोग प्लेसिंग कर रहे हैं कॉलम में डाल रहे हैं उससे पहले वो जो है सेट हो जाता है उसके बाद हम जबरदस्ती पानी मिला करके उसको फिर से गिला करके फिर डालते है वह तो भाई पोरा बरबाद हो गया यह नहीं करना चाहिए और साथ ही मैक्सिम जगा यह भी देखा गया है कि ज्यादा हाइट से कंकीट को जो है प्लेसिंग किया जा रहा है उसके वज़े से भी जो है आपको उतना है और साथ ही हम छठा पॉइंट की बात करें तो सट्रिंग हम लोग जो करते हैं वो जो है फॉ उसके वज़े से भी आपको हनिकम दिखेगा और साथ ही जिस इसाथ से डिजाइन मिक्स केनुसाल चाहिए जो भी आपका साफसे कोर्स अग्रिगेट में लग गिट्टी होना चाहिए उस इसाथ से अगर नहीं है तब उसके कारण भी जो है आपका हनिकम आएगा और साथ ही आपको ये बता दू कि कभी-कभी क्या होता है कि एचपर डिजाइन के इसाब जितना हमें पानी मिलाना चाहिए उससे कहीं ज्यादा और भी हम पानी मिला देते हैं उसके वज़े से भी हमें आपका हनिकम आता है तो दोस्तों ये था एक रिजन और जहां तक आप लोग देखा इस कोलम को इस कोलम में इतना हनिकम है और इसका एक मैन रिजन ये भी होता है कि वह कंक्रीट पोरिंग से पहले ही जो है वो सीट हो गया है वो एक रिजन है तो इस तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको जो है जरूर पसंद आया होगा और पसंद आया तो जरूर इसको लाइक कीजिए शेर कीजिए और खास करके हमारे चनल वाक तो सब्सक्राइब कर दीजिए क्योंकि जैसे हैं आप अचले सब्सक्राइब करेंगे उसके झाल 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 तो सुटी तो सिंद लोगा झाल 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 तो सक्षक्वारोब कर देए